बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslamo alaikum dear viewers, first year English compulsory के सिलसिले में प्ले नंबर थ्री पर आखिरी वीडियो है। इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 21 से 30 पेश किए जाएंगे। तो व्यूअर्स, अगर मेरा चैनल अभी तक आपने Subscribe नहीं किया हुआ तो Subscribe करें, वीडियो को like करें और share करें। What does Greeley have in the bottle? Greeley के पास जो बोतल है उसमें क्या है? ग्रीले लफ्ज़ नहीं है, Greeley, Greeley. He is carrying a bottle with him, उसके पास एक बोतल है। He has sea water in the bottle, bottle में उस ये समुद्री पानी है। He claims, वो दावा करता है that there is an oyster in the water, कि इस पानी में एक सीप है ऑफ that bottle, उस बोतल के, which has a pearl, जिसमें एक मोती है। तो क्ले, ग्रीली, हैरी सारे ये इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं। पुरउम्मीद भी हैं, पुरउम्मीद होना भी अच्छी बात है। तो यहाँ जवाब में आप भी स्मॉल भी लिख सकते हैं इस कॉन्टेक्स्ट में। Who suggests, कौन तजवीज़ देता है that they should open the oyster, के इस सीप को खोला जाए। Who criticizes Harry's idea about the oyster having the pearl, कौन तनकीद करता है हैरी के इस ख्याल पर कि इस सीप में मोती है। हैरी थिंक्स, हैरी समझता है that children should be made hopeful, कि बच्चों को पुरउम्मीद रखा जाए। Miss MacCutchan calls it a foolish idea, Miss MacCutchan इसे एक अहमकाना ख्याल तसव्वुर करती है। She suggests, वो राय देती है टू ओपन the Oyster, कि वो इस सीप को खोलें। She is a practical lady, she knows that there is no pearl in the oyster, वो जानती है कि इस सीप में कोई मोती नहीं है। She wants that children should know the reality, वो चाहती है कि बच्चों को हकीकत का पता चले। तो यहाँ इस सवाल में ये भी एडिशन हो सकता है, what is Miss MacCutchan's philosophy of life, right. Harry को भी पता है कि इसमें मोती नहीं है, लेकिन वो चाहता है कि पुरउम्मीद रहा जाए, बच्चों को दिलासा दिया जाए, बच्चों का दिल ना तोड़ा जाए। Why do they want Wojek to come, वो क्यों चाहते हैं कि वाजिक आए। He is an expert watch repairer, वो एक माहिर घड़ियाँ मरम्मत करने वाला है। ऑल थिंक, तमाम का ख्याल है that he would open the oyster, के वो सीप को खोलेगा विद अ ग्रेट केयर, बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ। इन दिस वे, इस तरह the pearl would not be damaged, अगर उसके अंदर मोती होगा तो वो उसे नुकसान नहीं होगा। How does Harry describe the inhabitants of Okay by the Sea? Harry Okay by the Sea के मकीनों को कैसे बयान करता है? इनहेबिटेंट्स रहायशी, बासी, मकीन, रहने वाले। What is the financial condition of the people of the town? उस शहर के, उस कस्बे के लोगों की माली हालत किस तरह की है ओके बाय the सी के। Harry says about the people of the town, Harry कस्बे के लोगों के बारे में कहता है that they are all poor, कि वो सब गरीब हैं। They find jobs just for two months, उन्हें सिर्फ दो माह के लिए नौकरियां मिलती हैं पूरे साल में। They earn a bit by selling eggs. वो अंडे बेचकर थोड़ा बहुत कमाते हैं। यहाँ वेजिटेबल्स भी है, तो इस, तो इस सवाल का जवाब इतना काफ़ी है। वेजिटेबल्स लिखते हुए आप गलती करेंगे। Why does the judge think that Miss McCutcheon will not last stay as a teacher? Miss McCutcheon क्यों टीचर के तौर पर वहाँ नहीं रुकेगी जज एप्पलगाथ के ख्याल में? What kind of teacher does he think is needed? उसके ख्याल में किस तरह की टीचर चाहिए उसके स्कूल में, उसके कस्बे में? He thinks that she will not stay as a teacher in the town. वो समझता है कि उस कस्बे में वो टीचर के तौर पर नहीं रुकेगी। She is a young teacher. वो एक नौजवान टीचर है। The school needs an old and experienced teacher. School को एक तजर्बाकार टीचर की ज़रूरत है जो कि शरारती बच्चों को कंट्रोल कर सके। What is Applegarth complaint about the sea? Applegarth की समंदर के बारे में क्या शिकायत है? तो dear viewers, लफ्ज़ समंदर होता है। The sea is a source of income. उनके लिए ये जो समंदर है इनकम का ज़रिया है। जज एप्पलगार्थ कंप्लेंट्स, जज एप्पलगार्थ को शिकायत है that the sea is not washing up good stuff anymore, कि अब समंदर जो है वो अच्छी चीज़ें बाहर नहीं फेंकता, यानी उसमें से अच्छी चीज़ें बाहर नहीं आती जो कि बेचने के काबिल हों। This is perhaps because of pollution, शायद ये आलूदगी की वजह से ऐसा हुआ है। What kind of gadget does the writer describe? मुसन्निफ़ किस तरह के पुर्जे की बात करता है? The writer tells about a gadget. Writer एक गैजेट के बारे में बात करता है। This is like a safety razor. ये एक सेफ्टी रेजर की तरह है। Which can give a haircut to anybody, जो कि किसी को भी, जिससे कोई भी शख्स इवन अपने या किसी दूसरे की हजामत कर सकता है। This is not found in that town yet. अभी उस कस्बे में वो नहीं मिलता। Why does the writer buy the oyster? मुसन्निफ़ उस सीप को क्यों खरीदता है? How much does he pay? वो कितनी रकम अदा करता है? What does the writer do with the oyster? मुसन्निफ़ सीप के साथ क्या करता है? Why does the writer not open the oyster? मुसन्निफ़ सीप को क्यों नहीं खोलता? The whole thing's a pearl. पूरी की पूरी चीज़ एक मोती है। What does it mean? इसका क्या मतलब है? The writer buys the oyster in three hundred dollars. मुसन्निफ़ तीन सौ डॉलर्स में वो सीप खरीद लेता है। He puts it in his pocket. वो इसे, इसे अपनी कोट की जेब में डाल लेता है। He knows that there is no pearl in it. वो जानता है कि इसमें मोती तो नहीं है। He wants just to help the poor family. वो तो सिर्फ चाहता है कि गरीब ख़ानदान की मदद की जाए। इस वजह से वो कहता है the whole thing's a pearl, कि आप इसके अंदर मोती की बात करते हैं, मेरे लिए ये तमाम सीप एक मोती है, यानी मेरे लिए एक नेकी है। Why does Clark Larrabee return? Clark Larrabee क्यों वापस आता है? Clay gives an ad in the newspaper about his father. Clay अपने वालिद के बारे में अखबार में इश्तहार देता है। Clark reads that ad. Clark उस ऐड को पढ़ता है। While he was moving in the truck, जबकि वो ट्रक में सफ़र कर रहा है, एंड कम्स बैक, और रास्ते से ही वापस आ जाता है।
What do you know about Harry's dress? Harry के ड्रेस के बारे में आप क्या जानते हैं? Why does Harry wear different hats? Harry मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ तरीक़ों के हैट्स क्यों पहनता है? Harry does not wear white jacket of a barber to work in his shop. Harry अपनी दुकान में काम करते हुए बाबर्स की जो वाइट जैकेट होती है नहीं पहनता। He wears different hats, वो मुख्तलिफ हैट्स पहनता है to show the different shades of his personality, अपनी शख्सियत की मुख्तलिफ जहतें पेश करने के लिए, अपनी वर्सटाइल शख्सियत, अपनी शख्सियत के मुख्तलिफ अंदाज़ को पेश करने के लिए वो मुख्तलिफ हैट्स पहनता है। First year English पर और सेकंड ईयर English पर और बी एस English और स्पोकन English पर वीडियोज़ इंशाअल्लाह आती रहेंगी।